नमस्कार। धनिया की फसल में अक्सर aphid की समस्या आती है और इसकी वजह से धनिया की उपज में और उसकी गुणवत्ता दोनों में कमी आती है। धनिया की फसल में जनवरी फरवरी महीने में जब आपका तापमान बढ़ने लग जाता है, वातावरण में नमी होती है, उस समय आपको aphid या माहू उसका अटैक देखने को मिलता है। आप अपने खेत में देखोगे जब आपकी फसल लगभग फसल में फूल आना स्टार्ट होते हैं, उस समय जो आपका पौधे का कोमल भाग होता है उसके ऊपर या आपकी पत्ती की निचली सतह पे आपको हरे हरे रंग का ये माहू आपको दिखेगा। ये पौधे से लगातार रस चूसता है और पौधे को कमज़ोर बनाता है। ये कह सकते हैं कि aphid रस चूसता है, इससे आपका पौधा कमज़ोर होता है, इससे दाने कम भी बनते हैं और दानों की क्वालिटी भी ख़राब होती है। Aphid को बड़ा आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। Aphid को कंट्रोल करने के लिए आप सिंपली IMIDACHLORPRID आधा एम एल प्रति लीटर पानी में घोल के स्प्रे कर दो। IMIDACHLORPRID confidor के नाम से मार्केट में आता है। इसके अलावा आप thiamethoxam 25 WG आधा ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल के स्प्रे कर सकते हो। thiamethoxam actara के नाम से भी आता है। और एसीफेट एक ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल के भी स्प्रे कर सकते हो। इन तीनों में से कोई एक कीटनाशक का यदि आप समय पे स्प्रे कर देते हैं तो aphid आसानी से कंट्रोल हो जाता है, क्योंकि aphid बहुत हल्का कीड़ा है, ये इन सामान्य कीटनाशक के स्प्रे से भी कंट्रोल हो जाता है। लेकिन यदि आप जैविक कर रहे हो धनिया, तो आप इन कीटनाशी रसायनों का स्प्रे ना करके आप azadirachtin 1% या दस हज़ार पी पी एम में जो आता है उसका दो एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर आप स्प्रे कर सकते हो, उससे भी आपका aphid कंट्रोल हो जाएगा। यदि मैं मेरी बात को सार रूप में कहूँ तो aphid का अटैक धनिया की फसल में अमूमन जनवरी फरवरी के महीने में देखने को मिलता है, जब आपकी फसल फूलों पे होती है। तो जब आपकी फसल में लगभग पचास परसेंट के आसपास फूल आ जाए तब आप खेत में ठीक से अपने धनिया की फसल को मॉनिटर करें। यदि आपको उसकी कोमल जो ऊपर का हिस्सा है यानी पत्ती की निचली सतह पे aphid दिखाई देता है तो आप उसमें IMIDACHLORPRID या thiamethoxam या एसीफेट में से किसी एक कीटनाशक का बताई हुई मात्रा में आप उसका स्प्रे करें, आपका aphid आसानी से कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन यदि आप jaivik dhaniya करते हैं तो आप azadirachtin एक परसेंट दो एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करें। स्प्रे आपको हमेशा शाम के टाइम में करना चाहिए और जो बहुत ज़्यादा हैवी मॉलिक्यूल्स हैं उनका स्प्रे धनिया की फसल में नहीं करना चाहिए। और विशेषज्ञों का ये भी मानना है कि धनिया में कोई छिलका नहीं होता है, इसका आप स्प्रे करते हो दाने पे ही होता है, तो हो सकता है अपन कोई भारी मॉलिक्यूल स्प्रे करें तो उसका रेजिडुअल इफेक्ट अपने खाने में भी आए, तो अपन हल्के से हल्के मॉलिक्यूल का स्प्रे करें वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और azadirachtin की जब मैं बात कर रहा हूँ जैविक में, आप जैविक ना करें तो भी azadirachtin का स्प्रे करें तो वो ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि धनिया की फसल में कुछ जैविक कीट भी होते हैं जो इस aphid को खाते रहते हैं लगातार। जैसे आप ये देख रहे हो, इसमें यहाँ ये एक लेडी बर्ड बीटल एक कीड़ा दिख रहा है आपको, ये इस aphid को जैविक तरीके से खाता है और ये आपकी फसल में नेचुरली होता है। आप यदि कीटनाशक का स्प्रे करोगे तो ये कीड़े मर जाएंगे, ये कीड़े आपके माहू को कंट्रोल करते हैं। तो बेहतर तो ये है कि आप azadirachtin जैसे जैविक कीटनाशक का स्प्रे करें ताकि आपके जो मित्र कीट है उनको कोई नुकसान नहीं हो, मधुमक्खियों को कोई नुकसान नहीं हो। लेकिन ये थोड़े से महंगे पड़ जाते हैं और ये भी आप जैविक कीटनाशक azadirachtin भी आप स्प्रे नहीं कर पाते हो तो आप हल्के ही मॉलिक्यूल काम में लें, जिसमें IMIDACHLORPRID, thiamethoxam या एसीफेट का स्प्रे करें। और यदि आपके बहुत ज़्यादा इसका aphid का अटैक है तो फिर आप थोड़े हैवी मॉलिक्यूल पे जा सकते हो, जैसे diafenthiuron आता है जो pegasus के नाम से आता है, उसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट है, लेकिन वो महंगा भी है और बहुत हैवी भी है। उसकी माहू में स्प्रे करने की अमूमन ज़रूरत नहीं होती है, ये तो लास्ट स्टेज की बात होती है। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको ठीक लगी होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि खेती से जुड़ी हुई नई नई जानकारी आपको समय पर मिल सके। नमस्कार, जय हिंद।